जय श्री कृष्ण दोस्तों। दोस्तों Shrimad Bhagwat Gita के छठवें अध्याय के छठवें श्लोक में श्री कृष्ण बताते हैं, जिसने अपने मन पर विजय प्राप्त कर ली है उसके लिए उसका मन मित्र है, और जो अपने मन पर विजय प्राप्त नहीं कर सका उसके लिए उसका मन ही शत्रु है। तो आज हम बात करेंगे दिमाग में चल रही बकबक की, क्योंकि यही बकबक हमें आगे बढ़ने से भी रोकती है। आज जानेंगे कैसे हम लोग दिमाग में चल रहे फालतू के विचारों को ही बंद कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे हम लोग ठंड पड़ने पर अपने पंखे का स्विच ऑफ कर देते हैं, और क्या आप जानते हो हमारा दिमाग भी पंखे की तरह ही घूमता रहता है। इसके घूमने की प्रकृति को रोकने के लिए भी हमारे पास एक स्विच है, और ये सभी विद्याएं हमारे शास्त्रों में भी बड़े अच्छे से बताई गई हैं। इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने पढ़ी है Sunil Jain द्वारा लिखी किताब Thoughtless State. तकरीबन 18 पन्नों की इस छोटी सी किताब की शॉर्ट समरी अब मैं आपको देने जा रहा हूँ। असल में Thoughtless State हमारे दिमाग की वो अवस्था है जिसमें कोई भी विचार हमारे मन में नहीं आता। हमारा दिमाग हर समय सोचता नहीं रहता। और दोस्तों, हम थोड़े से ही अभ्यास से और केवल 5 आसान स्टेप्स की मदद से अपने दिमाग को इस अवस्था में आसानी से लेकर जा सकते हैं। आज मनोविज्ञान भी मानता है कि इस Thoughtless State के कई फायदे हैं। आपके जीवन का कोई भी लक्ष्य हो, आप उसे प्राप्त कर सकते हो अपने दिमाग को Thoughtless State पर पहुंचाकर। इसके अनेकों फायदों में से कुछ हैं कि आपके निर्णय लेने की शक्ति इससे बहुत अधिक बढ़ जाती है और आप ज्यादातर केसेस में सही निर्णय बहुत ही कम समय में ले पाते हो। इस अवस्था में रहने वाले लोगों को लगता है कि उनकी उम्र पहले से कम हो गई है। आप कुछ ही दिनों बाद महसूस करोगे कि आप जवान दिख रहे हो। ऐसा इसलिए क्योंकि आप खुद को तनाव मुक्त पाओगे, आप खुद को आकर्षित बना लोगे, क्योंकि आपके विचारों में एक ठहराव और स्पष्टता होगी। आप व्यर्थ की चीजों में अपना समय बर्बाद नहीं करोगे। अब क्योंकि आप overthinking नहीं करोगे तो आसानी से अपने लक्ष्य को प्राप्त भी कर लोगे, क्योंकि सिर्फ सोचने से शायद ही आप कुछ हासिल कर सकते हो। सक्सेस के लिए हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क दोनों की आवश्यकता होती है, और Thoughtless State में आपके खुद के हाथ में कंट्रोल है। आप खुद सोच पाओगे कि किस समय सोचना है, कितना सोचना है और कब soochna band करके सीधा एक्शन लेना है। यही वो अवस्था है जिसमें आप अपनी आत्मा की आवाज को सुन सकते हो, क्योंकि दिमाग की बकबक से जब आप शांत होते हो तो ही आप इस अवस्था में होते हो कि आप अपने अंतर्मन तक पहुंच सको। आपने कई लोगों को कहते सुना होगा कि ये मेरी गट फीलिंग है कि वो ऐसा करेगा ही, और ये सच हो भी जाता है। ये गट फीलिंग कुछ और नहीं, आपकी अंतरात्मा की आवाज ही होती है जिसको केवल एक शांत मन ही सुन सकता है। और इस वीडियो में बताई विधि के माध्यम से आप इसको केवल सुन ही नहीं पाओगे, बल्कि आप इसको देख पाओगे, महसूस कर पाओगे।
आप इस विधि को केवल अपने काम और स्टडीज में ही नहीं, बल्कि जीवन के किसी भी क्षेत्र में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। और दोस्तों, इस अवस्था में पहुंचने में आपको ज्यादा समय भी नहीं लगेगा। ये विधि सदैव आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स ही देगी। ये विधि आपकी हेल्थ, वेल्थ और हैप्पीनेस तीनों क्षेत्रों में आपको कामयाबी दिलाएगी। और हाँ, आपका माइंड पहले से ज्यादा फोकस्ड और कहीं अधिक क्रिएटिव हो जाएगा, क्योंकि मन की ये वो अवस्था है जहाँ मैजिक यानी जादू होता है। अब जहाँ इस विधि के इतने अधिक लाभ हैं, वहीं इस विधि के कुछ नुकसान भी हैं। जैसे ये विधि इतनी सरल है कि कुछ लोग इसको ट्राई ही नहीं करते और इसकी अहमियत को समझ ही नहीं पाते, या कुछ लोग इसको स्टार्ट तो कर लेते हैं परंतु कंटिन्यू ही नहीं करते। परंतु सच तो ये है कि आप आर्थिक आजादी चाहते हो, अपना वजन कम करना चाहते हो, अच्छी सेहत चाहते हो, अच्छा रिलेशन चाहते हो, मन की शांति और खुशी चाहते हो, तो ये सब आप आसानी से हासिल कर सकते हो Thoughtless State की मदद से। तो पहले मैं आपको इन स्टेप्स को समझाने जा रहा हूँ और फिर बाद में जानेंगे कैसे हम इन स्टेप्स की मदद से अपने लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं। तो ये जरूरी होगा कि आप लक्ष्य को कैसे हासिल करना है वाला पार्ट बिल्कुल भी मिस मत करो। दोस्तों, जो पहला स्टेप बताया गया है वो Shrimad Bhagwat Gita के चौथे अध्याय के उनतीसवें और तीसवें श्लोक से प्रेरित है। पहले स्टेप में आपने अपनी आंखों को बंद कर लेना है, फिर एक गहरी सांस लेनी है, फिर सांस को कुछ देर के लिए अंदर ही रखना है और मन ही मन चार तक गिनना है और फिर चार गिनते गिनते सांस को छोड़ देना है। अब आप ऐसे ही सांस लोगे कुछ देर के लिए, कुछ देर के लिए होल्ड करोगे और छोड़ दोगे। और अब आपको अपने अंदर चल रहे विचारों के प्रति सजग होना है। जो भी विचार आपके दिमाग में आ रहे हैं उनको आने दो, केवल उनके बारे में सजग रहो। इन विचारों को लेबल मत करो, ये विचार अच्छा है, ये बुरा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है। बस आपको इन विचारों को मन की आंखों से देखना है। इस स्टेप का नाम है सेल्फ अवेयरनेस, मतलब खुद के बारे में सजग होना। अब आप देखोगे आपके दिमाग से विचार शांत हो चुके होंगे, आप शांति का अनुभव करोगे। और जब आप 10 से 12 बार विचारों के साथ सांस को इसी तरह से बाहर अंदर करोगे तो अब आप खुद को दूसरे स्टेप में पाओगे। इस दूसरे स्टेप में आपको नींद का आभास होगा, लगेगा मानो आपको नींद आ रही हो। और अब आप थॉटलेस अवस्था में खुद को पाओगे और कुछ देर ऐसे रहने के बाद आप तीसरे स्टेप में एंटर करोगे। अब इस तीसरे स्टेप में आपको अपनी सारी की सारी एनर्जी को केवल एक ही गोल, एक ही लक्ष्य पर लगाना है। अपने सभी विचारों को मन में ना लाकर केवल आपके लक्ष्य पर आपका ध्यान हो। अब इतने अधिक कंसंट्रेशन के साथ आप थॉटलेस अवस्था में प्रवेश कर जाओगे। चौथे स्टेप में अपनी आंखें खोल लो और केवल एक ही वस्तु की ओर देखो। शुरू शुरू में आप ऐसा दो मिनट तक करो, और धीरे धीरे पंद्रह मिनट तक केवल एक ही चीज को घूरना है। और पांचवा स्टेप होगा आपने शांत रहना है, मुख से एक भी शब्द नहीं बोलना। शुरू में दो मिनट के लिए और कुछ समय बाद पंद्रह मिनट तक आप ऐसा कर सकते हैं। तो चलिए इन स्टेप से आप अपने लक्ष्य को कैसे प्राप्त कर सकते हैं इसको जानते हैं। मान लो आपका लक्ष्य है अपना वजन कम करना। आप जानकारी लो कैसे एक व्यक्ति अपना भार कम कर सकता है। आपको उत्तर मिलेगा तैर कर, भाग कर, चल कर, कसरत करके, डाइटिंग करके, धीरे धीरे खाना चबा के, रात को जल्दी भोजन करके इत्यादि। अब आपका केवल एक ही लक्ष्य है, भार कम करना, और केवल इसके बारे में ही आप विचार करो और दो से तीन दिनों के लिए आप इसका विचार करोगे। तो अब जानते हैं इसमें Thoughtless State कैसे अप्लाई करनी है। पहले फैक्ट्स को इकट्ठा कीजिए। अक्सर हम लोग तब भी खाना खाते रहते हैं जब हमारा पेट भर जाता है, और यही कारण है कि हमारा सबकॉन्शियस माइंड हमारा वजन कम नहीं होने देता। तो इस विधि में आप अपने सबकॉन्शियस माइंड से बात करेंगे और अपने सबकॉन्शियस माइंड को समझाएंगे कि आप वजन कम करना चाहते हो। जैसे पहले बताया था, आप आंखें बंद करके बैठ जाओ, गहरी सांस लो और खुद से प्रश्न करो कि मैं मोटा क्यों हूँ, क्या है जो मुझे पतला होने से रोक रहा है। इसके पीछे कोई ना कोई डर होगा। अक्सर हम सभी के कुछ डर होते हैं जो हमें सफल होने से रोकते हैं। जैसे अगर मुझे पतला होना है तो मुझे डर होगा कि मेरा मन पसंदीदा फास्ट फूड छूट जाएगा या मुझे लोग पतला होने पर पसंद ही नहीं करेंगे इत्यादि। हमें अपना सारा ध्यान इस कारण को ढूंढने में लगाना होगा और ये कारण हमें हमारे भीतर से ही मिलेगा। इसमें शंका नहीं, वजन को कम करने के तरीके हैं, परंतु हमारा माइंड हमारे वजन को कम करने नहीं दे रहा। हमें सबसे पहले भीतर की ओर जाना होगा और फिर बाहर की ओर चीजें बदलेंगी, क्योंकि ज्यादातर लोगों के माइंड में डर होता है, इसलिए वो वजन कम नहीं कर पाते या अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाते, और वो भी किसी ना किसी डर की वजह से। और इसके बाद आप पहले बताए बाकी के स्टेप्स को आसानी से फॉलो कर सकते हो और अपने माइंड को स्ट्रांग बनाकर और Thoughtless State पर ले जाकर अपना वजन आसानी से कम भी कर सकते हो। और दोस्तों, ये सारी जानकारी मैंने ली थी Thoughtless State by Sunil Jain से। इस बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। इस किताब में अच्छे से बताया है कि आप कैसे इन स्टेप्स को लगा सकते हो आर्थिक आजादी पाने में, अपना वजन कम करने में, अच्छी सेहत पाने में, अच्छे रिलेशन बनाने में और मन की शांति और खुशी पाने में। Hare Krishna.